हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक एडगर है मैं मनुविकार तक गया सेक्स रोग तक गया सम्मोहन विशेश अद्निया नशामुक्ती तद्निया एडनलपी ट्रेनर और एक कोच हूं मैं आपको बताने माला हूं पैनिक एटेक्स के बारे में पैनिक एटेक्स और पैनिक डिसॉर्डर यह पैनिक एटेक्स होता क्या है कुछ कुछ लोगों को आल अफेश अडन एक दम अच्छानक से बहुत जबर्दस्त बिना कुछ वजर एकदम घबराट आती है कोई एपरेंटली कोई रिजन में रहता है इतनी धड़कन इतनी धड़कन चलो जाती सिना धड़ धड़ करने लगता है पुरा पसिना तर हो जाता है हाथ कापने लगते है पेट में ऐसा कुछ तभी गोला उड़ जाता है कि अभी पेट में कुछ तभी हो जाएंगा उनको असा रगता है कि बस धर्तिमा भी बिलकु वहां से इतना घबरा जाएंगे वहां से निकल जाएंगे भाग जाएंगे या किसको पकड़ लेंगे उनको बैठ जाएंगे और यह जो एटेक आता है यह एटेक उनको 15 मिनिट से लेके 60 मिनिट में एक घंडे तक चलता है और वह एक घंडे के बाद में नॉर्मल हो जाएंगे उसको लते पैनिक एटेक और यह एटेक का कारण कुछ नहीं है एपरेंटली कोई कारण दिखता नहीं है ऐसा हुआ क्यों क्या हुआ किसके वज़े से हुआ कुछ नहीं एकदम सडनली उनको एटेक आता है और वह उसमें पर आता है कर बाहर निकलते तो हमें जब सेफ रहते तो उनको कुछ लगता नहीं है वह एटेक के समय वह कहीं डॉक्टर के पास निकल जाएंगे वहां भरती हो जाएंगे एडमिट हो जाएंगे उनको तक अभी मही मर जाओंगा मरनेवालों हम अभी कोई बचानेवाल है कि कुछ दिन तक नौर्मल रहेंगे और हो जाते पैनिक ऑटाक बुलते हैं तुम पैनिक कुछ ना कुछ शिम्टम कुछ ना कुछ लक्षन चालू रहना तो उसको ओलते पैनिक डिसॉर्डर अब यह दोनों का इलाज मतलब एटेक आना बीज में एकदम नॉर्मल हो जाना यह एटेक आके नॉर्मल नहीं होना और मेना दो मेने छे मेने चलना अब दोनों इसमें इला पर भरती हो जाएंगे यह उनको ऐसे कोई दवाई यहां अपने पास में है वो दवाई यहां उनको देते हैं कि ऐसा आटक आ गया तो जुबान के नीचे यह गोलियां रखो तो अटक निकल जाएगा तो गोलियां रखते और अटक से मुक्ति पास सकते हैं और फिर कुछ दिन तक वो गोलियां रोज की रोज भी लेना ज़रूरी है और रोज दवाई लेते हैं गोली खाते हैं तो उनको यह सिम्टम आएंगे ने लक्षर आएंगे ने धिरे धिरे अच्छे हो जाएंगे कुछ लोगों को सिर्फ अपने खिसे में गोली रख भी दिया और रखा अपने पास में उनको यह लगता है कि जलो अपने पास में दवाई यहां है तो अभी अपने को कुछ होंगा नहीं तो अपने पास में दवा रखता है और उनको कुछ होता नहीं मतलब जैसा नीन के बारे में होता है कि कुछ लोग लगता कि मेरे पास में नीन की गुली है तो नीन की गुली लेने के उनको जरुद में रहती है वैसा इनका है कि गुली लेने की जरुद लगेंगी भी नहीं मगर खीसे में गुली है और गुली जबान के नीचे रख दिया तो अपने को अच्छा हो जाएंगा ये विचार से भी वो अच्छ हो जाते हैं इसके अलग-अलग तरह के इलाज है वो मेरे और कुछ वीडियो में इसके इलाज उपलब्द है मुझे इतने बताने काया है कि ये जो बीमारी है ये बीमारे से ये अपनी quality of life जीवन जीने का द तरह के इलाज है और वह ये आप एक्सपर्ट से लेते हैं तो इससे जरूर मुक्ति पास सकते हैं आपके संपर्ग में आने माले काफी लोगों को ये बीमारी होंगी या इसे लक्षन होंगे तो ये जरूर उनको शेर करो वीडियो ताकि उनको भी जानकर हो जाएंगे कि य हमारे से अच्छे हो सकते हैं और अच्छा जीवन जी सकते हैं थैंक यू बेरे मच्छ